जय हिंद दोस्तों, मैं हूँ S Pandey, qualified UGC NET JRF. दोस्तों आज मैं आपको लिए class six NCERT chapter number three आरंभिक नगर थर्ड चैप्टर आज हम स्टडी करेंगे। इससे पहले हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है दोस्तों किस प्रकार जो पहले आखेटक हुआ करते थे आरंभिक मानव, फिर हमने पढ़ा किस प्रकार वो जो है पशुपालन और जो है रिहेबिलेशन उन्होंने स्टार्ट कर दिया, उन्होंने घर बनाना शुरू कर दिया, उन्होंने फसल उगानी शुरू कर दी। अब हम तीसरे चैप्टर में पढ़ेंगे किस प्रकार आरंभिक नगर का स्टार्ट हुआ, किस प्रकार ट्रेडिंग सिस्टम स्टार्ट हुई। तो दोस्तों इस चैप्टर में हम जो है बहुत ही ब्रीफ डिस्कशन इन चीजों करेंगे, बहुत अच्छे से समझेंगे कि क्या होता है। दोस्तों आरंभिक नगर की कहानी शुरू होती है हड़प्पा से। दोस्तों हड़प्पा, हड़प्पा देखो, हड़प्पा की लोकेशन दोस्तों आपको मैं बता दूंगा कहाँ है, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, एक एक लोकेशन समझाऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट, हर एक एग्जाम से रिलेवेंट काफी क्वेश्चन बन के आते हैं इस चैप्टर से। दोस्तों लगभग 150 साल पहले जब पंजाब में रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तब इस काम में जुटे इंजीनियर अचानक हड़प्पा पूरा स्थल उनको प्राप्त हुआ। दोस्तों सबसे पहले बता देना चाहूंगा, लोकेशन थोड़ा बता दूंगा, एक आइडिया रहेगा जिससे आपको बाकी मैं मैप में अभी दिखाऊंगा। दोस्तों ये जे एंड के है, ये पंजाब है, ये राजस्थान है, ये आपका दोस्तों ये गुजरात है, ये गुजरात है। तो दोस्तों जैसे ही आप इसके वेस्टर्न में बढ़ोगे बढ़ोगे दोस्तों, तो यहाँ पर रावी नदी के किनारे ये हड़प्पा, हड़प्पा नामक स्थान है। तो यहाँ, यहाँ पे जो है रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो यहाँ पर एक ऐसा खंडहर मिला जहाँ पर अच्छी ईंटें मिली थी। ये सोचकर जो है वो, वो जो है लोग जो थे रेलवे लाइन बिछाने वाले, यहाँ से वो ईंटें उखाड़ ले गए, जिससे वो पूरी इमारतें नष्ट हो गई। इसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थान को जो है खोज निकाला और इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए जो है ये जो है हड़प्पा की सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों हड़प्पा को सबसे पहले खोजा गया था। चूंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने वाली इस तरह की सभी स्थ-, पूरा स्थलों में जो इमारतें चीजें मिली थी उन्हें हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये हड़प्पा सभ्यता पहली बार हड़प्पा नामक स्थान में खोजी गई थी, इसलिए इसको जो हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसका जो जो विकास हुआ था वो सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व हुआ था। सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व दोस्तों, twenty six hundred, twenty six hundred to ninety hundred, उन्नीस सौ बी सी ई इसका टाइम पीरियड था दोस्तों। इसका time period as per NCERT ये है दोस्तों। तो दोस्तों याद रखिएगा ये टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों इन नगरों की क्या विशेषता है, जो ये नगर वहां पे मिले थे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या कहीं पर भी जो भी नगर मिले थे, इनकी विशेषताएं क्या थी। सबसे पहले आइए हम लोकेशन जान लेते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट लोकेशन। तो दोस्तों ये सिंधु नदी है, ये सिंधु नदी है, उसके नीचे दोस्तों ये झेलम नदी आप देख सकते हैं, फिर आप ये देखिए चेनाब नदी देख सकते हैं, फिर रावी नदी, रावी नदी किनारे ये हड़प्पा जैसा हमारा प्राचीन नगर, ये हड़प्पा नगर आप रावी नदी किनारे देख सकते हैं दोस्तों। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है इसकी लोकेशन। सिंधु नदी किनारे दोस्तों देख सकते हैं आप हड़प हड़प्पा के जस्ट आप जैसे सदर्न में आएंगे आप मोहनजोदाड़ो सिंधु नदी के किनारे आप पाएंगे। फिर उसका जो है सुरकोतदा आप दोस्तों पाएँगे। आप जैसे ही आप जो है वेस्टर्न साइड में और जाएँगे तो आपको सुरकोतदा मिल जाएगा। सॉरी सर दोस्तों, सुत कांगेडोर सुत कांगेडोर दोस्तों यहाँ प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा फॉल्ट हो सकता है, इसको सुत कांगेडोर के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप गुजरात में आएँगे तो आप यहाँ आपको यहाँ पे सुरकोतदा, धोलावीरा और लोथल जैसा बंदरगाह प्राप्त होगा दोस्तों, ये आपको गुजरात में मिलेगा। उसके बाद दोस्तों चंदूहड़ो, चंदूहड़ो ये भी दोस्तों पाकिस्तान में ये लोकेशन है। कालीबंगा राजस्थान, इसके जस्ट ऊपर आपको दोस्तों राखीगढ़ी मिल जाएगा। तो दोस्तों ये लोकेशन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इन लोकेशन को याद रखिएगा दोस्तों। चंदूहड़ो, लोथल, सुत कोटदा, सुत कांगेडोर, मोहनजोदाड़ो, तो ये लोकेशन बहुत अच्छे समझिएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इन नगरों में से में से कई को दो या उससे अधिक भागों में विभाजित किया जा सकता है। प्रायः इनमें जो पश्चिमी भाग है वह छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना हुआ होता था। दो, <coughs> दोस्तों सपोज करिएगा, ये देखिए ये आपका मान लीजिए एक एरिया है और ये इसका वेस्टर्न पार्ट है, तो ये पार्ट जो इसका पश्चिमी भाग जो था ये ऊंचाई पर बना था और ये छोटा था, और जो ईस्टर्न पार्ट था ये थोड़ा नीचे था और इसका साइज जो बड़ा था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्व पुरातत्व जो विद थे उन्होंने इसे नगर दुर्ग कहा और निचले हिस्से को निचला नगर कहा उन्होंने। उसके बाद दोस्तों दोनों हिस्सों में चार दीवारी पक्की ईंटों की बनाई गई। दोस्तों यहाँ पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया था। इसकी ईंटें इतनी अच्छी थी कि हजारों साल भी आज भी ये ईंटें यूज की जा, जा रही हैं। रेलवे लाइन में इनका प्रयोग किया गया था, आपको मैंने पहले ही बताया था अभी। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर मोहनजोदाड़ो में कुछ खास तालाब बनाए गए थे। मोहनजोदड़ो में कुछ खास तालाब बनाए गए थे जिन्हें महान स्नानागार के नाम से भी जाना जाता है। इस तालाब को बनाने के लिए ईंट और प्लास्टर का प्रयोग किया गया था। पानी का रिसाव रोकने के लिए दोस्तों प्लास्टर का प्रयोग किया गया था। साथ ही साथ दोस्तों इसमें चारकोल की परत चढ़ाई गई थी। इस, इसमें जो दो तरफ से जो है सीढ़ियां उतरने के लिए बनाई गई थी। साथ ही साथ इसके चारों ओर दोस्तों कमरे बनाए गए थे। इसमें पानी भरने के लिए एक कुआँ था। उसके बाद उसके बाद दोस्तों कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिलते हैं। अग्निकुंड दोस्तों कहाँ मिलते हैं? कालीबंगा और लोथल। कालीबंगा दोस्तों राजस्थान, लोथल गुजरात। यहाँ पर दोस्तों अग्निकुंड मिलते हैं। महान महान स्नानागार कहाँ मिलते हैं? मोहनजोदाड़ो मिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों कालीबंगा और लोथल में यज्ञ किए जाते रहे होंगे इन अग्निकुंडों में। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह, यहाँ पर दोस्तों अनाज स्टोर करने के लिए भंडार गृह भी कुछ अवशेष मिले हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये महान स्नानागार, देखिए दोस्तों ये महान स्नानागार है, इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर।
ये देखिए दोस्तों, ये जो महान स्नानागार हैं, यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं इसके दो एंट्रेंस हैं, ये दो एंट्रेंस हैं। साथ साथ दोस्तों यहाँ पर पानी स्टोर किया जाता था, ये ईंटों से बने होते थे, इसमें चारकोल का लेप लगाया जाता था, प्लास्टर भी किया जाता था पानी को रोकने के लिए। इसके चारों ओर दोस्तों कमरे बने रहते थे। दोस्तों बहुत सारी चीजें इसमें जो अवशेष मिले हैं हमें, ये महान महान स्नानागार जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। साथ साथ दोस्तों हड़प्पा के नगरों, हड़प्पा के नगरों में ईंटों की चिनाई आप इस प्रकार देख सकते हैं। ये फिगर में दोस्तों किस प्रकार चिनाई की जाती थी वो इस फिगर से आपको स्पष्ट मिल सकता है। भवन, नाले और सड़कें किस प्रकार वहां पर ये हुआ करते थे, इनके बारे में हम जानते हैं। दोस्तों इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिल, दो मंजिल भी घर यहाँ पर मिले हैं दोस्तों। घर के आंगन के चारों ओर जो है कमरे बनाए जाते थे। सपोज करें दोस्तों ये आंगन है तो इसके चारों ओर ये कमरे मिलेंगे आपको। साथ साथ दोस्तों कुछ, कुछ घरों में जो है स्नान, स्नान घर भी हुआ था और घरों में कुएं भी मिलते थे। कई नगरों में जो ढके हुए नाले भी प्राप्त हुए हैं। सावधानी से इन्हें सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ दिया जाता था। इसके बाद इन्हें बड़ों नालों में मिला दिया जाता था। नालों के ढके होने के कारण इसमें जगह जगह पर मैनहोल बनाए जाते हैं, जिससे इनकी क्लीनिंग की जा सके और सफाई की जा सके बारिश के टाइम पे। तो दोस्तों ये देखिए कितना कितना ज्यादा योजनाबद्ध तरीके से जो है इनका निर्माण किया जाता था। आप देख सकते हैं इनका किस प्रकार जो है योजनाबद्ध तरीके से निर्माण किया जाता था। उसके बाद दोस्तों हड़प्पा जो सभ्यता थी ये नगरीय सभ्यता थी। किस प्रकार नगरीय सभ्यता थी? हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती होगी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक थे। यह भी संभव है कि ये शासक लोग, लोग जो है दूर दूर भेजकर लोगों को धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीजें यहाँ पर मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मन को सोने चांदी के बने आभूषणों जैसी कीमती चीजों को अपने पास रखते थे। इस न, इन नगरों की अपनी लिपि भी थी जो मोहरों में लिखवाते थे। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों या घर आ, किसी भी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीजें बनाते थे और लंबी लंबी यात्रा करते थे इनको बेचने के लिए, ट्रेड करने के लिए। खिलौने भी दोस्तों यहाँ पर मिले हुए हैं। साथ साथ दोस्तों आप यह फिगर देख सकते हैं, इनमें जो सबसे ऊपर का है वह जो है दोस्तों मोहनजोदड़ो की एक सड़क और उसमें बना नाला दिखाया गया है। देखिए दोस्तों ये जो है नाला दिखाया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आप यहाँ देख सकते हैं, ये आप नाला देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो है आप यहाँ पर किस प्रकार जो मोहरे, यहाँ पर देखिए ये यूनिकॉर्न है और उसमें जो एक स्पेशल इसके ये यूनिकॉर्न देख देखिए दोस्तों, इसके ऊपर एक स्पेशल लिपि यूज़ की गई है। तो दोस्तों इसका भी पकने का, इसका जो पढ़ने का प्रयास किया जा रहा है बट अभी तक डिस्पर नहीं हुई है। साथ साथ दोस्तों इसे देखिए मिट्टी के खिलौने किस प्रकार जो प्राप्त हुए हैं, मिट्टी के खिलौने भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। उसके बाद दोस्तों नगर और नए शिल्प, तो दोस्तों यहाँ पर किस प्रकार जो है शिल्पों का प्रयोग किया जाता था आप देखिए। दोस्तों ये बाट है, ये बाट किस प्रकार के बाटों का, इन बाटों का प्रयोग जो है वेट करने के लिए किया जाता था। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर देखिए किस प्रकार गहनों का प्रयोग किया जा रहा है। कुछ चीजें के बारे में अध्ययन करने से पता चलता है पुरातत्वविद जो है इनकी जानकारी जुटाते हैं और अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी दोस्तों इन धातुओं से ये वस्तु बनाई जाती थी। तांबे का ज्ञान भी था, कांसे से औज़ार बनाए जाते थे, तांबे और कांसे से औज़ार, हथियार, गहने, बर्तन बनाए जाते थे दोस्तों। सोने और चांदी से भी गहने बर्तन बनाए जाते थे दोस्तों। इन वस्तुओं का इस समय प्रयोग किया जाता था। हड़प्पा में इन वस्तुओं का प्रयोग, सोने और चांदी का प्रयोग किया जाता था। यहाँ जो सबसे जो मुख्य चीजें मिली थी वो क्या थी दोस्तों? मनके थी, बाट था, फलक था। तो दोस्तों इन चीजों का जो है यहाँ पर बहुत सारी चीजें जो है मिली हुई हैं। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के लोग जो है पत्थर पर मुहर बनवाते थे। इन इनका जो आयताकार आकार था, मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले दिखाया था। उसके बाद दोस्तों संभवतः जो है सात हज़ार वर्ष पहले जो है मेहरगढ़ में जो है कपास की खेती होती थी। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़े व अवशेष चांदी के एक फूलदान के ढक्कन तथा कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। पकी मिट्टी और फेयंस से बनी तकलियाँ सूत कताई का संकेत देती हैं। दोस्तों इस प्रकार जो है आप देख सकते हैं किस प्रकार जो है यहाँ पर जो है कपास का अवशेष मिलता है। यहाँ पर दोस्तों ये देखिए एक फिगर है जिसमें क्या है कि कढ़ाईदार वस्त्र एक महत्वपूर्ण व्यक्ति की पत्थर से बनी मूर्ति जो मोहनजोदड़ो से मिली थी, इसमें उसे कढ़ाईदार वस्त्र पहने दिखाया गया है। इस मूर्ति में आप देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जो विशेषज्ञ थे उनका कहना था कि किसी खास चीज का को बनाने के लिए कुछ खास प्रशिक्षण होता है, जैसे पत्थर तराशना, मनके चपकाना या फिर मोहरों की पच्चीकारी करना, इसके लिए जो है खास ट्रेनिंग भी हुआ करती थी। अब दोस्तों फेंस की बात करेंगे दोस्तों फेंस क्या था? पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते थे, लेकिन फेंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता था। बालू या या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर उनसे बनाई जाती थी। इसके बाद उन वस्तुओं को एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी परत के रंग प्रायः नीले व हल्के समुद्री हरे हुआ करते थे।
दोस्तों, फेंस से मन के चूड़ियाँ, बाले व छोटे बर्तन बनाए जाते थे। दोस्तों देखिए, फेंस का निर्माण किस प्रकार जो है बालू और स्फटिक पत्थरों को के चूर्ण को मिलाकर किया जाता था और किस प्रकार इनका जो है प्रयोग जो है मन के चूड़ियाँ और बाले बनाने में और छोटे बर्तन बनाने में किया जाता था। फिर दोस्तों, इस सभ्यता के लोगों को कच्चा माल कहाँ से मिलता था? कच्चा माल उन पदार्थों को कहते हैं जो प्राकृतिक रूप से मिलते हैं और फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जैसे लकड़ी, धातुओं की अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं। इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर किसान द्वारा पैदा किए गए कपास, जो कच्चा माल है, कताई बुनाई करके इससे कपड़ा बनाकर तैयार किया जाता है। साथ ही साथ अयस्क में आप समझ सकते हैं तांबा, सोना, लोहा, चांदी आदि बहुमूल्य पत्थर दूर दूर से आयात किए जाते थे दोस्तों। दोस्तों, चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह कैसे ले जाया जाता था? आप ये फिगर दे सकते हैं किस प्रकार जो इन बैलगाड़ी कार्ड बुलक का जो प्रयोग किया जाता था एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में। दोस्तों, हड़प्पा के लोग जो तांबे का आयात जो है राजस्थान से करते थे, जो आज की आज की डेट में राजस्थान है, वहाँ पे कालीबंगा स्थान है, वहाँ से लोग जो है तांबे का आयात किया करते थे। यहाँ तक कि पश्चिमी एशियाई के देश ओमान से भी यहाँ तांबे का आयात, ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता था। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली टिन धातु का आयात जो है ईरान और अफ़गानिस्तान के से किया जाता था। दोस्तों, ये जो तांबा जो है, टिन टिन का जो आयात था वो अफ़गानिस्तान और ईरान से किया जाता था। दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट लोकेशन याद करेगा। सोने का जो आयात था आधुनिक कर्नाटक से किया जाता था। बहुमूल्य पत्थर का आयात गुजरात, ईरान, अफ़गानिस्तान से किया जाता था। दोस्तों, ये लोकेशन याद रखिएगा। नगरों में रहने वाले लोगों के लिए भोजन, वो भोजन क्या करते थे? वे अनाज उगाते थे, जानवर पालते थे, किसान और चरवाहे ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों, दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। दोस्तों, साथ ही साथ ये जो है कौन कौन सी फ़सल उगाते थे? यहाँ देखिए, गेहूँ, जौ, दालें, मटर, धान, तिल, सरसों, ये इस प्रकार की जो है ये फ़सलें उगाते थे। ज़मीन की जुताई करते थे और किस, किसका प्रयोग करते थे? हल का उपयोग करते थे। हड़प्पा काल में हल तो नहीं बच पाए, प्रायः वह लकड़ी के बने होते थे। हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के लिए कुछ तरीके अपनाए गए थे जिसमें पानी के संचय किया जाता था और उससे सिंचाई की जाती थी। दोस्तों, ये देखिए खिलौना है, किस प्रकार जो इसमें हल का प्रयोग किया गया था, किया गया है। दोस्तों, साथ ही साथ यहाँ के लोग जो है गाय, भैंस, भेड़, बकरियाँ आदि आदि जो है पालतू पशु का प्रयोग करते थे। गुजरात में किस प्रकार जो है हड़प्पा कालीन जो नगर का विकास हुआ उसके बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों।
कच्छ के इलाके में खदिर बेत के किनारे धौलावीरा नामक नगर बसा था। वहाँ साफ़ पानी मिलता था, ज़मीन उपजाऊ थी। हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभाजित थे। वहीं धौलावीरा के जो नगर थे वो तीन भागों में विभाजित थे दोस्तों। धौलावीरा का नगर जो था तीन भागों में विभाजित था। इसके हर हिस्से में चारों ओर पत्थर की ऊँची ऊँची दीवारें बनाई गई थी। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था, जहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किया जाता था। कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों पत्थरों में खुदा पाया गया था। संभवतः दोस्तों यहाँ जहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं दोस्तों, यहाँ संभव जो बड़े बड़े जो प्रवेश द्वार थे बड़े बड़े जो खुला हुआ मैदान था, यहाँ पर सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किया जाता था। कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया था। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी वस्तुओं पर ही पाए गए थे, इसलिए यह जो है बहुत ही स्पेशल था। गुजरात के खंभात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की जो उपनदी थी, वहाँ पर लोथल का एक ऐसा नगर मिला है जहाँ कीमती पत्थर जैसे कच्चे माल का आसानी से यहाँ पर मिल जाते थे। यहाँ जैसे पत्थर, शंखों, धातुओं से बनाई गई चीजों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह में कई मुहरें, मुद्रांकन या मुहरबंदी मिली है। यहाँ पर यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाने का काम किया जाता था। दोस्तों जो मुहरबंदी थी, मुद्रा थी, ये मुहरों का जो प्रयोग था सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था जिन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता था। अगर यह छाप टूटी हुई होती थी तो यह साबित हो जाता था कि इनके साथ छेड़खानी हुई है। इस प्रकार जो सीलिंग की जाती थी, ठप्पा लगाया जाता था। सभ्यता का अंत दोस्तों तीन उनतालीस सौ वर्ष पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक इन नगरों को छोड़ दिया जा छोड़ दिया। लेखन, मुहर, बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चे माल का माल का जो आयात था वो भी काफी कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकासी की व्यवस्था भी नष्ट हो गई। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियां सूख गईं, कुछ अन्य का कहना है जंगलों का विनाश हो गया।
इसका कारण यह भी हो सकता है कि ईंटों को बनाने के लिए ईंधन की ज़रूरत भी थी। इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह तथा घास के मैदान भी समाप्त हो चुके थे। दोस्तों, चारागाह के मैदान भी इन मवेशियों के कारण समाप्त होते कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई थी। लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं होता कि नगर का अंत हो गया हो। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया था। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ़ है कि आधुनिक पाकिस्तान के सिंध पंजाब की बस्तियाँ उजड़ गईं। तो दोस्तों, इस प्रकार जो है आप देख सकते हैं हड़प्पा में किस प्रकार जो नगरीय सभ्यता का विकास हुआ था। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अगर आपको उपयोगी लगती है तो, अदरवाइज़ आप इसे सब्सक्राइब ना करें। धन्यवाद दोस्तों।